तो यार भाइयों विंटरलैंड इवेंट का जो कैलेंडर है वो यहाँ पर फाइनली लॉन्च हो गया और उसमें क्या क्या आइटम्स आपको मिलने वाले हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और जो फ्री के आइटम्स हैं वो उनके बारे में हम दिखाएंगे आपको और बताएंगे भी कि कैसे लेना है आपको। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि ये जो आप ब्लैक टी शर्ट यहाँ पर देख रहे हो ये कभी रेयर हुआ करती थी, लेकिन आज की डेट में ये रेयर नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं कि ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कैलेंडर है और यहाँ पर देख सकते हो आप कि यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू एज इवेंट कैलेंडर। तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर न्यू एज पे क्या क्या आइटम आपको यहाँ पर दिए जाएंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जो इसका जो बंडल है, मेन बंडल है, वो पहले आप लोग यहाँ पर देख लीजिए और उसके साथ जो मिनिस्टर टेक की स्किन है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये है इसका मेन बंडल और उसके साथ साथ यहाँ पर ये जो मिनिस्टर टेक की स्किन है ये आपको यहाँ पर मिलेगी। जो ये इवेंट है ये स्टार्ट होगा सत्रह तारीख से और चलेगा नौ तारीख तक। तो यहाँ पर जो मैप में आफ्टर मैच ड्रॉप यहाँ पर आपको टोकन मिलने वाले हैं वो आप यहाँ पर एक्सचेंज करके यहाँ पर बहुत सारे रिवॉर्ड ले पाओगे। तो वो जैसे ही इवेंट आएगा मैं उसके बारे में डिटेल से आपको बता दूंगा, लेकिन यहाँ पर आप लोग देख लो यहाँ पर लिखा हुआ है play till the rising day. तो यहाँ पर ये बीस तारीख से इवेंट स्टार्ट होगा और यहाँ पे आपको यहाँ पर मिलने वाली है बैट की स्किन जो कुछ इस तरीके के आपको देखने में होने वाली है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हो तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो log in till the rising day. तो यहाँ पर जैसे आप लोग जाओगे इस वाले इवेंट पे, ये इवेंट स्टार्ट होगा ट्वेंटी थ्री तारीख से। तो यहाँ पे आपको यहाँ पर प्रैंक की जो स्किन है वो यहाँ पर मिल जाएगी जो कि कुछ इस तरीके के देखने में होने वाली है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स यूनाइटेड। तो यहाँ पर आपको कुछ टोपी वगैरह यहाँ पर कैप वगैरह यहाँ पर मिलने वाली है जो कि यहाँ पर फीमेल की भी होगी और मेल की भी होगी। तो वो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है लॉन वॉल्फ रैंक। तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर क्या मिलने वाला वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको मिलेगा एक ग्रेनेड की स्किन जो कि कुछ इस तरीके से यहाँ पर होने वाली है और कुछ इस तरीके से यहाँ पर ब्लास्ट होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो the rising day. तो यहाँ पे the rising day पे आपको क्या मिलने वाला है थोड़ा आप यहाँ पर बड़ा करके जूम करके भी देख लीजिए, लेकिन आपको नहीं समझ में आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पे आपको एक बैकपैक की स्किन मिलने वाली है जो कि कुछ इस तरीके की यहाँ पर होने वाली है। अब ये जो बैकपैक की स्किन है ये लेवल वन टू थ्री पे मैंने आपको दिखा दिया है कि कैसी देखने में लगेगी। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू एज इज कमिंग। तो यहाँ पर न्यू एज इज कमिंग में आपको यहाँ पर टोकन देखने के लिए मिल जाएंगे। उसके बाद काउंटडाउन टू न्यू एज यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक यहाँ पर सर्फबोर्ड की स्किन जो कि देखने में कुछ इस तरीके की यहाँ पर होने वाली है। उसके बाद यहाँ पर एक craft land custom room card आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर जैसे ही आप लोग आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू एज डे लॉगिन। तो यहाँ पर न्यू एज डे लॉगिन पे आपको यहाँ पर येटी पेट देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर लॉगिन करने पर आपको ये पेट मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये पेट जो है इसकी एबिलिटी के बारे में मैंने सारी डिटेल आपको पहले ही बता दी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप जाइए और देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैजिक क्यूब फ्रैगमेंट आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, जैसा कि एक बार हमें पहले भी मिले थे। तो यहाँ पर मैजिक क्यूब फ्रैगमेंट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे।
उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गेम विथ फ्रेंड वाले इवेंट पे आपको ये वाला यहाँ पर पेट मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर न्यू एज is here पे आपको कुछ रिवॉर्ड देखने के लिए मिल जाएंगे, वो रिवॉर्ड भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक गन की स्किन मिलेगी जिसमें डैमेज वन प्लस होगा, मैगजीन वन प्लस होगी। उसके बाद यहाँ पर रिलोड स्पीड जो है इसकी वो यहाँ पर वन माइनस होगी। उसके बाद जैसे आप लोग यहाँ पर आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और देखने के लिए मिल जाएगी, वो होगी यहाँ पर पेन की स्किन। तो यहाँ पर पेन की स्किन आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो न्यू बिगिनिंग्स, यहाँ पर एक इवेंट आएगा जिसमें आपको ये यहाँ पर लूट बॉक्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके का यहाँ पर होने वाला है, जिसकी इमेज आप लोग अपने सामने यहाँ पर देख पा रहे हो। उसके बाद यहाँ पर जैसे आप लोग आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है प्ले मोर विथ फ्रेंड। तो यहाँ पे जैसे आप जाओगे इस वाले इवेंट पे, जब ये वाला इवेंट स्टार्ट होगा तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पर लूट बॉक्स देखने के लिए मिलेगा। इस इवेंट का नाम होगा प्ले मोर विथ फ्रेंड। जैसे आप अपने फ्रेंड के साथ खेलोगे कुछ मिशन वगैरह दिए जाएंगे। उसके साथ ही आपको यहाँ पर ये जो आप लूट बॉक्स देख पा रहे थे, ये लूट बॉक्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा एकदम फ्री में। तो यार भाई ये सारे आइटम जो आपको मिलने वाले हैं ये यहाँ पर मिलेंगे न्यू एज इवेंट कैलेंडर में। तो यहाँ पर जो जितने आइटम मैंने आपको बताए हैं वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, क्योंकि मैं जितनी भी डिटेल यहाँ पर हमेशा प्रोवाइड कराता हूँ आप लोगों को वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म ही होती हैं। ऐसा नहीं होता है कि मैं कुछ और बता दूँ आपको दूसरे यूट्यूबर्स की तरह और आपको कुछ भी यहाँ पर ना मिले। तो यार भाई हमें कमेंट में यह जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करके रखना। हम आपके लिए इसी तरीके की वीडियो हमेशा लाते रहेंगे। तो फिर भाई हम आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.